दोस्तों, अर्ज़ किया है कि मेरे कमरे में, मेरे कमरे में जुगनू की तरह यादें चमकती हैं। मेरे कमरे में जुगनू की तरह यादें चमकती हैं। तुम्हारा जिक्र होता है तो ये आंखें चमकती हैं। तुम्हारा जिक्र होता है तो ये आंखें चमकती हैं। मुझे सूरज में दिलचस्पी न कल थी और न अब है। मुझे सूरज में दिलचस्पी न कल थी और न अब है, मगर ऐ चांद रुख तुझसे मेरी रातें चमकती हैं। मगर ऐ चांद रुख तुझसे मेरी रातें चमकती हैं। बहुत शुक्रिया दोस्तों के एक और, एक मतलब और एक शेर और सुन लीजिए कि तो यूं हुआ मुझे खुद को ही धूल करना पड़ा। तो यूं हुआ मुझे खुद को ही धूल करना पड़ा, वो जैसा था उसे वैसा क़ुबूल करना पड़ा। वो जैसा था उसे वैसा क़ुबूल करना पड़ा। और किसी के साथ जी ज़रा थोड़ा सा सब्र रखिए, मैं ज़्यादा हायल आप लोगों के बीच नहीं रहूँगा। मुझे दूसरे शोरा को बुलाना है और आपके जज्बात भी मैं समझ रहा हूँ कि आप कहाँ से चीज़ों को पकड़ रहे हैं। कि वो जैसा था उसे वैसा क़ुबूल करना पड़ा और किसी के साथ मेरी रूह उड़ती फिरती थी, किसी के साथ मेरी रूह उड़ती फिरती थी, किसी के साथ बदन को फिजूल करना पड़ा। किसी के साथ मेरी रूह उड़ती फिरती थी, किसी के साथ, शुक्रिया, किसी के साथ बदन को फिजूल करना पड़ा। और एक मतलब और एक दो शेर और फिर उसके बाद मैं दूसरे शायर को दावत दूंगा कि गुफ्तगू में जो मुख्तसर थे हम, शहर में कितने मोतबर थे हम। गुफ्तगू में जो मुख्तसर थे हम, शहर में कितने मोतबर थे हम। जब निशाना हमें बनाया था अपनी पहली उड़ान पर थे हम। जब निशाना हमें बनाया था अपनी पहली उड़ान पर थे हम, अपनी पहली उड़ान। और ये शेर देखिए कि हम हमेशा इधर रहे लेकिन, हम हमेशा इधर रहे लेकिन लोग कहते रहे उधर थे हम, लोग कहते रहे उधर थे हम। और जब नहीं थे तो क्यों पुकारा था, जब नहीं थे तो क्यों पुकारा था, क्यों पुकारा नहीं अगर थे हम, क्यों पुकारा नहीं अगर थे हम।